Hello friends, welcome to crazy GK trick. दोस्तों, weekly करंट अफेयर की हमारी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 10 दिसंबर से लेकर 16 दिसंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर को। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको देखिए Monthly Current Affairs की अगर PDF डाउनलोड करना है तो आप crazy GK trick application download कर लीजिए, वहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा। चलिए फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के हम लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। देखिए, इस वीक का पहला इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आता है, तैंतीसवें व्यास सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तैंतीसवें व्यास सम्मान 2023 से हिंदी लेखिका पुष्पा भारती को देखिए सम्मानित किया गया है। पुष्पा भारती को यह सम्मान जो है उनके देखिए लेख यादें यादें और यादें के लिए दिया गया है। इससे पहले अगर हम देखिए बत्तीसवें व्यास सम्मान की बात करें तो डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी को उनके उपन्यास पागल खाने के लिए बत्तीसवां व्यास सम्मान जो है वो दिया गया था। व्यास सम्मान की बात करें तो यह प्रतिवर्ष देखिए किसी भारतीय नागरिक को उनके पिछले दस वर्षों में देखिए प्रकाशित हिंदी साहित्य की उत्कृष्ट कृति के लिए दिया जाता है। 1991 में देखिए इसकी स्थापना हुई थी और पहले व्यास सम्मान देखिए पुरस्कार प्राप्त करने वाले व्यक्ति थे रामविलास शर्मा। ये चीज़ भी आप ध्यान रखिएगा। यहाँ पर पुष्पा भारती बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आता है, छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री के रूप में इनमें से किसने शपथ ली है? छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव देखिए हाल ही में कंप्लीट हुए, वहां पर देखिए बीजेपी को मेजोरिटी जो है वो मिली है। बीजेपी नेता विष्णुदेव साई ने छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है। किसने? विष्णुदेव साई। विष्णुदेव साई जो है छत्तीसगढ़ के देखिए चौथे मुख्यमंत्री बने हैं। इसी के साथ साथ देखिए इस पद पर आने वाले वो पहले आदिवासी नेता भी बने हैं। इनसे पहले अजीत जोगी, रमन सिंह और भूपेश बघेल जो है वो छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। छत्तीसगढ़ के चौथे मुख्यमंत्री बने हैं विष्णुदेव साई। अगला क्वेश्चन लेते हैं, हाल ही में जारी climate change performance index CCPI में भारत की रैंक क्या है? तो फ्रेंड्स, सीसीपीआई इंडेक्स जो है हाल ही में जारी किया गया, इस इंडेक्स में भारत को सातवें स्थान पर रखा है। देखिए पिछली बार के मुकाबले भारत की रैंकिंग जो है वो एक पायदान से देखिए इंप्रूव हुई है। सीसीपीआई इंडेक्स की बात करते हैं तो ध्यान रखिएगा फ्रेंड, 2005 से देखिए ये प्रकाशित किया जा रहा है। इस रिपोर्ट में तिरसठ देश और एक देखिए यूरोपीय यूनियन को शामिल किया गया है, जिसमें ये सभी मिलकर 90% ग्लोबल ग्रीन हाउस गैस का उत्सर्जन करते हैं। अगर हम बात करें फ्रेंड्स कि 2014 में देखिए भारत की रैंक जो थी वो 31 थी, वहाँ से अगर कंपेयर करें 2023 में तो भारत की रैंक जो है वो सातवें स्थान पर आ गई है। यहाँ पर देखिए सी आंसर बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं, हनुका त्यौहार किस धर्म के अनुयायियों द्वारा मनाया जाता है?
तो हनुका त्यौहार जो है, देखिए ये यहूदी धर्म का रोशनी का एक त्यौहार है। हनुका आठ दिनों तक देखिए मनाया जाने वाला एक त्यौहार है। यहाँ पर हनुका एक जो शब्द है, ये हिब्रू शब्द है, जिसका अर्थ क्या होता है? समर्पण। ये त्यौहार जो है, नौ शाखाओं वाले कैंडलब्रम की देखिए मोमबत्तियों को जलाकर मनाया जाता है, जिसे आमतौर पर मेनोरा या फिर हनुका कहा जाता है। ध्यान रखिएगा, हनुका त्यौहार जो है, ये किस धर्म से संबंधित है? यहूदी धर्म से। हाल ही में किस देश ने 2023 का women's FIH hockey junior world cup जीता है? किसने जीता है? नीदरलैंड ने। अर्जेंटीना को देखिए फाइनल में चार एक से हराकर नीदरलैंड ने 2023 women's FIH hockey junior world cup का खिताब अपने नाम किया है। ध्यान रखिएगा, junior women's hockey world cup का आयोजन जो है वो अमेरिका में किया गया। भारत की बात करते हैं तो भारत जो है वो देखिए नौवें स्थान पर आए। विजेता कौन रहा है? नीदरलैंड रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इटली के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से इनमें से किसे सम्मानित किया गया है? तो हाल ही में देखिए फ्रेंड्स, कबीर बेदी को order of merit of the Italian Republic से देखिए सम्मानित किया गया है, जो कि इटली का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। किसे? कबीर बेदी को। कबीर बेदी की बात करें तो भारत के देखिए सबसे प्रसिद्ध अंतर्राष्ट्रीय अभिनेताओं में से एक हैं, जिनका करियर जो है वो बॉलीवुड से लेकर हॉलीवुड और यूरोप तक फैला हुआ है। ध्यान रखिएगा, कबीर बेदी को दिया गया इटली का सर्वोच्च नागरिक सम्मान। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में चर्चा में रही कोया जनजाति किस राज्य से संबंधित है? तो कोया जनजाति जो है देखिए काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में रही। क्यों सुर्खियों में रही ये पहले हम डिस्कस कर लेते हैं। देखिए कोया जनजाति ने हाल ही में अपनी जो पारंपरिक बांसुरी है परमाकोर, उसको बनाने के लिए बाइसन हॉर्न का उपयोग जो है वो करना बंद कर दिया है और ताड़ के पत्ते से बने एक वाद्य यंत्र को अपनाकर एक काफ़ी देखिए अनुकरणीय बदलाव किया है। इसीलिए बहुत ज़्यादा सुर्खियों में रही कोया जनजाति। कोया जनजाति का संबंध है आंध्र प्रदेश से। आंध्र प्रदेश में पापीकोंडा देखिए पहाड़ी श्रृंखला में देखिए निवास करती है। ध्यान रखिएगा, हाल ही में इन्होंने अपनी पारंपरिक बांसुरी को बनाने के लिए बाइसन हॉर्न का उपयोग जो है वो बंद कर दिया है। यहाँ पर आंध्र प्रदेश बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड्स मध्य प्रदेश के देखिए उन्नीसवें मुख्यमंत्री कौन बने हैं? मोहन यादव। इनसे पहले देखिए शिवराज सिंह चौहान जो थे वो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री थे। हाल ही में देखिए विधानसभा चुनाव कंप्लीट हुए मध्य प्रदेश में, जहां पर बीजेपी ने देखिए फुल मेजोरिटी ली है और मोहन यादव जो है वो मध्य प्रदेश के उन्नीसवें मुख्यमंत्री बने हैं। मोहन यादव जो है देखिए उज्जैन दक्षिण से विधायक हैं और बीजेपी के एक प्रमुख नेता हैं। इसी के साथ साथ मध्य प्रदेश में देखिए फ्रेंड्स जगदीश देवड़ा और राजेंद्र शुक्ला को डिप्टी सीएम भी बनाया गया है। इस बार हुए देखिए विधानसभा चुनाव में मध्य प्रदेश में फ्रेंड्स बीजेपी ने 230 सीटों में से 163 सीट पर जीत हासिल करी है।
अगर हम बात करें कि मध्य प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री कौन थे तो वो कौन थे? रविशंकर शुक्ल थे। और मध्य प्रदेश के सबसे लंबे देखिए कार्यकाल के मुख्यमंत्री की बात करें तो वो कौन थे? शिवराज सिंह चौहान थे। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं। खबरों में रहे परनीत कौर और प्रथमेश जावकर किस खेल से जुड़े हुए हैं? तो फ्रेंड्स, भारत के देखिए परनीत कौर और प्रथमेश जावकर ने ताइपे तीरंदाजी ओपन 2023 स्पर्धा में महिला और पुरुष कंपाउंड स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीते हैं। ये तीरंदाजी ओपन टूर्नामेंट जो था, ये 8 से 10 दिसंबर के बीच में चीन के ताइपे में देखिए आयोजित किया गया। ध्यान रखिएगा, परनीत कौर और प्रथमेश जावकर तीरंदाजी से संबंधित हैं। बी आंसर। वर्ष 2022 के लिए राष्ट्रीय तानसेन सम्मान से सम्मानित किया गया है। किसे सम्मानित किया गया है friends? Very very important question है। पंडित गणपति भट्ट को। कर्नाटक के देखिए पंडित गणपति भट्ट को वर्ष 2022 का राष्ट्रीय तानसेन सम्मान जो है वो दिया गया है। हाल ही में संस्कृति विभाग ने वर्ष 2022 का प्रतिष्ठित राष्ट्रीय तानसेन सम्मान और कवि प्रदीप सम्मान की घोषणा करी है। कवि प्रदीप सम्मान की बात करें तो ये दिया गया है नरसिंहपुर के देखिए गुरु सक्सेना को। यहाँ पर देखिए हम राष्ट्रीय तानसेन सम्मान की बात करें तो भारतीय शास्त्रीय संगीत के क्षेत्र में देखिए देश का सर्वाधिक प्रतिष्ठित सम्मान है, जो कि देखिए कला एवं संस्कृति के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य कर रहे व्यक्ति को दिया जाता है। ये चीज़ भी ध्यान रखिएगा कि राष्ट्रीय तानसेन सम्मान जो है ये मध्य प्रदेश शासन द्वारा देखिए प्रदान किया जाता है। इसकी स्थापना कब की गई थी? 1980 में देखिए स्थापना की गई थी। डोनाल्ड टस्क किस देश के प्रधानमंत्री चुने गए हैं? तो फ्रेंड्स, पोलैंड के देखिए पूर्व प्रधानमंत्री मोट्यूज मोराकीवी के संसद में विश्वास मत हारने के बाद डोनाल्ड टस्क जो है वो पोलैंड के नए प्रधानमंत्री चुने गए हैं। यहाँ पर सी आंसर बिल्कुल सही होगा, पोलैंड। डोनाल्ड टस्क पोलैंड की देखिए मध्य मार्गी दल सिविक प्लेटफॉर्म के सदस्य हैं। इससे पहले डोनाल्ड टस्क ने 2007 से 2014 तक पोलैंड के प्रधानमंत्री और 2014 से 2019 तक यूरोपीय परिषद के अध्यक्ष के रूप में कार्य किया हुआ है। ध्यान रखिएगा, हाल ही में डोनाल्ड टस्क जो है वो पोलैंड के प्रधानमंत्री चुने गए हैं। पोलैंड की बात करें तो देखिए ये एक यूरोपियन देश है जिसकी राजधानी क्या है? वारसाव। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। The city of lakes project किस शहर में लॉन्च किया गया? तो फ्रेंड्स कहाँ पर लॉन्च किया गया? दिल्ली में। दिल्ली सरकार ने कॉप 28 की सी फोर्टी बैठक में जलवायु कार्रवाई के लिए the city of lake project को देखिए प्रस्तुत किया है। सिटी ऑफ लेक प्रोजेक्ट जो है ये जल निकाय कायाकल्प से संबंधित है। इस प्रोजेक्ट से पर्यावरण पर्यटन के अवसर बढ़ेंगे, साथ ही इसमें भूजल स्तर में दो मीटर तक वृद्धि देखने को मिलेगी। इस परियोजना से अगले पाँच वर्षों में 500 झीलों को पुनर्जीवित करने का लक्ष्य लिया गया है। यहाँ पर हमने देखिए सी फोर्टी बैठक की बात करी तो सी फोर्टी दुनिया के प्रमुख शहरों के लगभग 100 मेयरों का एक वैश्विक नेटवर्क है जो जलवायु संकट का सामना करने के लिए एकजुट हैं। ध्यान रखिएगा the city of lake project जो है ये किस शहर में लॉन्च किया गया? दिल्ली में। अगला क्वेश्चन आता है, इंपॉर्टेंट है, हाल ही में राजस्थान का मुख्यमंत्री किसे चुना गया है? तो किसे नियुक्त किया गया है? देखिए भजन लाल शर्मा को।
बी आंसर यहाँ पर सही होगा। हाल ही में देखिए राजस्थान में विधानसभा चुनाव कंप्लीट हुए, जहां पर भाजपा ने 115 सीटें जो है वो जीती हैं और बहुमत हासिल किया है। और राजस्थान को देखिए अगला नया सीएम जो है वो देखने को मिला भजन लाल शर्मा के रूप में। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, हाल ही में देखिए जो पांच स्टेट के अंदर विधानसभा चुनाव कंप्लीट हुए हैं, उन पांचों स्टेट के सीएम का नाम जरूर आप दिमाग में रखिएगा। जैसे कि राजस्थान में भजन लाल शर्मा, मध्य प्रदेश में मोहन यादव, छत्तीसगढ़ में विष्णुदेव साई, तेलंगाना में रेवंत रेड्डी और मिजोरम में लालदुहोमा। तो ये पांचों नाम जरूर ध्यान रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बन्नी घास का मैदान किस राज्य में पाया जाता है? तो फ्रेंड्स हाल ही के दिनों में देखिए काफ़ी सुर्खियों में रहा बन्नी घास का मैदान किस राज्य में देखिए पाया जाता है? गुजरात में। केंद्र सरकार ने गुजरात के कच्छ जिले के बन्नी घास के मैदान में चीता संरक्षण प्रजनन केंद्र स्थापित करने के प्रस्ताव को हाल ही में मंजूरी दी है। बन्नी घास का मैदान जो है ये गुजरात में कच्छ के महान रण के देखिए पास में स्थित है। इसके आकार के चलते इसे एशिया का सबसे बड़ा घास का मैदान जो है वो माना जाता है। ये बन्नी घास का मैदान 2618 किलोमीटर में फैला हुआ है। ध्यान रखिएगा किस राज्य में स्थित है? गुजरात में। अगला क्वेश्चन आता है, वज्र प्रहार 2023 सैन्य अभ्यास किस राज्य में आयोजित किया गया? देखिए वज्र प्रहार का संबंध है भारत और अमेरिका से। भारत अमेरिका संयुक्त विशेष बल अभ्यास वज्र प्रहार 2023 का हाल ही में देखिए चौदहवां संस्करण जो है 21 नवंबर से 11 दिसंबर के बीच में देखिए उमरोई मेघालय में आयोजित किया गया। वज्र प्रहार के देखिए उद्देश्य की बात करें तो दोनों देशों के बीच सैन्य सहयोग को बढ़ावा देना इसका उद्देश्य होता है और एक दूसरे की सेनाओं के अनुभवों का लाभ उठाना होता है। ध्यान रखिएगा वज्र प्रहार 2023 सैन्य अभ्यास किस राज्य में आयोजित किया गया? मेघालय उमरोई में। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से किस संस्थान ने अमृत टेक्नोलॉजी अमृत प्रौद्योगिकी विकसित की है? किस संस्था ने विकसित करी है? आईआईटी मद्रास ने। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी मद्रास ने पानी से आर्सेनिक और धातु आयनों को हटाने के लिए अमृत टेक्नोलॉजी मतलब अमृत तकनीक जो है वो विकसित करी है। और ये तकनीक जो है जल जीवन मिशन के उद्देश्यों के अनुरूप घरेलू और सामुदायिक स्तर के जल शोधन दोनों के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयुक्त हैं। ध्यान रखिएगा आईआईटी मद्रास के द्वारा देखिए विकसित की गई हैं और पानी से आर्सेनिक और धातु आयन को हटाने की एक टेक्निक है। यहाँ पर हमने जल जीवन मिशन की भी बात करी तो देखिए ये कब शुरू हुआ था? 2019 में शुरू हुआ था। इसका उद्देश्य क्या है? जल जीवन मिशन का उद्देश्य है 2024 तक भारत के सभी ग्रामीण परिवारों को व्यक्तिगत घरेलू नल कनेक्शन के माध्यम से सुरक्षित और पर्याप्त पेयजल प्रदान करना। इस चीज़ को भी ध्यान रखिएगा यहाँ पर आईआईटी मद्रास। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा देश अफीम का सबसे बड़ा उत्पादक है?
तो ड्रग एंड क्राइम पर देखिए संयुक्त राष्ट्र कार्यालय की रिपोर्ट के अनुसार म्यांमार 2023 में अफगानिस्तान को पीछे छोड़ते हुए दुनिया का सबसे बड़ा अफीम उत्पादक बन गया है। कौन बन गया है? म्यांमार। म्यांमार का अफीम उत्पादन जो रहा वो लगभग 1080 मीट्रिक टन रहा, जबकि अफगानिस्तान का उत्पादन 95 प्रतिशत से गिरकर लगभग 300 टन के आसपास हो गया। ध्यान रखिएगा, कौन सा देश अफीम का सबसे बड़ा उत्पादक है? म्यांमार है। अगला क्वेश्चन आता है, समक्का सरक्का केंद्रीय जनजाति विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो फ्रेंड्स, संसद ने देखिए तेलंगाना राज्य के मुलुगु में समक्का सरक्का केंद्रीय जनजाति विश्वविद्यालय की स्थापना के लिए केंद्रीय विश्वविद्यालय अधिनियम 2009 में संशोधन करने के लिए एक विधेयक जो है हाल ही में पारित किया है। इस विश्वविद्यालय की स्थापना जो है लगभग 900 करोड़ रुपए की लागत से की जाएगी। इस विश्वविद्यालय का नाम जो है माँ और बेटी समक्का और सरलम्मा के देखिए नाम पर रखा गया है, समक्का सरक्का केंद्रीय जनजाति विश्वविद्यालय। ध्यान रखिएगा किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तेलंगाना में। कौन सा शहर कोप 29 शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा? तो फ्रेंड्स कोप 29 देखिए शिखर सम्मेलन की मेजबानी कौन सा देश करेगा? अजरबैजान। बेकू अजरबैजान में देखिए आयोजित किया जाएगा। हाल ही में देखिए अभी कोप 28 मतलब 28वां संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन का आयोजन जो है वो दुबई संयुक्त अरब अमीरात में किया गया। इस कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है? सरकारों को वैश्विक तापमान वृद्धि को सीमित करने और प्रभावों के अनुकूल देखिए नीति बनाने के लिए सहमत करना, मतलब जलवायु परिवर्तन से संबंधित है। कोप 28 की मुख्य हाइलाइट्स की बात करें तो इस बार देखिए जीवाश्म ईंधन के उपयोग को कम करने की पहल की गई, साथ ही साथ जलवायु आपदा हानि और क्षति कोष को मंजूरी दी गई, जिसे पहली बार मिस्र में कोप 27 में पेश किया गया था। इसी के साथ साथ कोप 28 ने पेरिस समझौते 2015 के पहले मूल्यांकन का समापन किया, मीथेन उत्सर्जन को कम करने की पहल की गई और वैश्विक लक्ष्य के लिए एक रूपरेखा जो है वो बनाई गई। तो ध्यान रखिएगा दोनों चीज़ें, कोप 28 का आयोजन कहाँ पर किया गया था? दुबई यूएई में। और कोप 29 का आयोजन जो है वो कहाँ पर किया जाएगा? बेकू अजरबैजान में। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं, हाल ही में अर्जेंटीना का राष्ट्रपति कौन बना है? कौन बना है फ्रेंड्स? जेवियर माइली। चुनाव में देखिए भारी जीत के बाद जेवियर माइली ने अर्जेंटीना के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली। जेवियर माइली ने राष्ट्रपति अल्बर्टो फर्नांडिस का स्थान लिया है। अर्जेंटीना की बात करें तो लैटिन अमेरिका की देखिए तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, जो कि करंटली महंगाई, बढ़ती मंदी और बढ़ती गरीबी की देखिए समस्या से जूझ रही है।
ध्यान रखिएगा, अर्जेंटीना के राष्ट्रपति के रूप में चुने गए हैं जेवियर माइली। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मर्सर द्वारा जारी क्वालिटी ऑफ लिविंग इंडेक्स 2023 के अनुसार किस शहर में भारत में सबसे अच्छा जीवन स्तर है? तो क्वालिटी ऑफ लिविंग की बात कर रहे हैं इंडिया के अंदर, तो सबसे अच्छा देखिए जीवन स्तर है हैदराबाद के अंदर। हैदराबाद को देखिए पहले स्थान पर रखा गया है। हैदराबाद को भारत में जीवन गुणवत्ता मामले में देखिए शीर्ष स्थान पर रखा है। ये जो इंडेक्स है ये जलवायु, स्कूल और शिक्षा, बीमारी, स्वच्छता मानक, हिंसा और अपराध और साथ ही में शारीरिक दूरी जैसे देखिए विभिन्न कारकों पर आधारित होता है। क्वालिटी ऑफ लिविंग इंडेक्स 2023 में अगर हम देखिए फर्स्ट रैंक की बात करें तो वो है देख ऑस्ट्रिया का वियना शहर, जो कि विश्व में सबसे अच्छा जीवन स्तर वाला शहर है। भारत की बात करें तो इस सूची में हैदराबाद को एक सौ तिरपनवें नंबर पर रखा है। यहाँ पर हैदराबाद बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आता है, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2023 किसे दिया गया है? तो फ्रेंड्स किसे दिया गया है? प्रसिद्ध शास्त्रीय पियानो वादक डेनियल बैरनबोइम को और फिलिस्तीनी शांति कार्यकर्ता अली अबू अवाद को देखिए ये दिया गया है। यहाँ पर ए और बी मतलब दोनों, सी आंसर सही होगा। अली अबू अवाद की बात करें तो उनको देखिए इजराइल हमास संघर्ष के अहिंसक समाधान की दिशा में उनके प्रयासों के लिए ये पुरस्कार उनको दिया गया है। यहाँ पर इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार की बात करें तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 1986 में इसकी स्थापना हुई थी। ये पुरस्कार जो है इंदिरा गांधी मेमोरियल ट्रस्ट द्वारा पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की स्मृति में दिया जाता है। ये पुरस्कार उन व्यक्तियों या संगठनों को दिया जाता है जो वैश्विक स्तर पर शांति और विकास सुनिश्चित करने के लिए काम कर रहे हैं। ध्यान रखिएगा, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2023 दिया गया डेनियल बैरनबोइम और अली अबू अवाद को। अगला क्वेश्चन आता है, तीसरे पी गोविंदा पिल्लई स्मारक राष्ट्रीय पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो किसे सम्मानित किया गया? भारतीय लेखिका अरुंधति रॉय को। अरुंधति रॉय को मार्क्सवादी विचारक पी गोविंदा पिल्लई की स्मृति को चिरस्थायी बनाने के लिए तीसरे पी गोविंदा पिल्लई स्मारक राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अरुंधति रॉय जो है ये देखिए भारत की एक प्रसिद्ध लेखिका हैं जिन्हें उनके उपन्यास the God of small things के लिए जाना जाता है, जो कि 1997 में आया था और इसी फिक्शन के लिए उन्हें मैन बुकर पुरस्कार जो है वो दिया गया था। इसी के साथ साथ लेखिका अरुंधति रॉय को जीवन भर की उपलब्धि के लिए पैंतालीसवें यूरोपीय निबंध पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, तीसरे पी गोविंदा पिल्लई स्मारक राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया अरुंधति रॉय को। हाल ही में कोंडोर नामक क्वांटम कंप्यूटिंग चिप किस कंपनी द्वारा लॉन्च की गई है?
तो किसने लॉन्च करी है? दिग्गज टेक कंपनी आईबीएम ने। आईबीएम के द्वारा कॉन्डोर नामक देखिए क्वांटम कंप्यूटिंग चिप जो है वो लॉन्च करी गई। इस चिप में यह खास बात है कि इसके अंदर 1121 सुपर कंडक्टिंग क्यूबिट हैं, जो कि पहले 1000 क्यूबिट हुआ करते थे। क्यूबिट जो है ये क्वांटम बिट का ही संक्षिप्त रूप होता है। क्यूबिट जो है ये क्वांटम कंप्यूटिंग में क्वांटम जानकारी की एक बेसिक यूनिट है। ध्यान रखिएगा, किसने देखिए कॉन्डोर नामक क्वांटम कंप्यूटिंग की चिप लॉन्च करी है? आईबीएम ने। क्वांटम कंप्यूटिंग की हम बात कर रहे हैं तो देखिए इसका उपयोग जीपीएस में होता है, सेंसर में होता है, हेल्थ केयर सुविधा में होता है, सिक्योरिटी में होता है, यहाँ तक कि एनवायरनमेंट पर भी देखिए निगरानी रखने के लिए क्वांटम कंप्यूटिंग का उपयोग किया जाता है। भारत सरकार ने भी देखिए 19 अप्रैल 2023 को नेशनल क्वांटम मिशन एनक्यूएम को लॉन्च किया था, जिसकी देखिए लागत कितनी है, 6000 करोड़ है। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखिएगा, यहाँ पर सी आंसर बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन आता है, global partnership on artificial intelligence 2023 शिखर सम्मेलन की थीम क्या है? तो इस बार की थीम क्या है friends? Advancing responsible AI in public sector applications. ये आंसर यहाँ पर सही होगा। Global partnership on artificial intelligence 2023 summit जो है उसका आयोजन भारत में 12 से 14 दिसंबर के बीच में देखिए दिल्ली में किया गया। जीपीएआई की बात करें तो इसकी शुरुआत कब हुई थी? जून 2020 में हुई थी। तब इसके देखिए 15 सदस्य थे। वर्तमान में बात करें तो इसके अंदर 28 देश और यूरोपीय यूनियन शामिल हैं। ध्यान रखिएगा, global partnership on artificial intelligence 2023 शिखर सम्मेलन की थीम क्या थी? Advancing responsible AI in public sector applications. अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में लेटेस्ट एआई प्रोजेक्ट जेमिनी को किस कंपनी के द्वारा लॉन्च किया गया? किसके द्वारा लॉन्च किया गया? देखिए गूगल के द्वारा। हाल ही में गूगल के द्वारा लेटेस्ट एआई प्रोजेक्ट जेमिनी को लॉन्च किया गया। यह मानव के समान ही देखिए व्यवहार करता है। गूगल ने जेमिनी को खास तौर पर गणित और भौतिकी के देखिए प्रश्नों को हल करने के योग्य बनाया है। जेमिनी जो है ये अब तक निर्मित सबसे शक्तिशाली एआई होने की उम्मीद है। इसमें कई क्षमताएं होगी, जैसे कि मानव शैली की तरह बातचीत करना, भाषा में देखिए महारत हासिल करना, छवियों को समझना और एक्सप्लेन करना। जेमिनी का नए एआई ऐप्स और एपीआई बनाने के लिए डेवलपर द्वारा देखिए उपयोग किया जाएगा। ध्यान रखिएगा, जेमिनी को किस कंपनी द्वारा लॉन्च किया गया? गूगल द्वारा। विश्व की सबसे विशाल केंद्रित सौर ऊर्जा परियोजना किस देश द्वारा हाल ही में लॉन्च की गई? तो दुनिया की सबसे विशाल केंद्रित सौर परियोजना हाल ही में देखिए कोप 28 के दौरान संयुक्त अरब अमीरात के दुबई में देखिए लॉन्च की गई। कहां पर? यूएई में।
इस परियोजना से लगभग तीन लाख बीस हजार आवासों को स्वच्छ ऊर्जा का लाभ प्रदान होगा। साथ ही सालाना लगभग 1.6 मिलियन टन कार्बन उत्सर्जन को कम करेगा। दुबई ने साल देखिए 2050 तक जीरो कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य निर्धारित किया है। ध्यान रखिएगा, दुबई में लॉन्च की गई विश्व की सबसे विशाल केंद्रीय सौर ऊर्जा परियोजना। लास्ट क्वेश्चन आता है, चर्चा में रहा माउंट उलावुन किस देश में स्थित है? कहां पर स्थित है? पापुआ न्यूगिनी में। हाल ही में पापुआ न्यूगिनी के माउंट उलावुन में ज्वालामुखी के फटने की घटना जो है वो देखने को मिली, जिसके बाद भारत की तरफ से एक मिलियन डॉलर की देखिए मदद की घोषणा की गई। माउंट उलावुन में करीब देखिए 20 नवंबर से जो उद्गार है वो देखने को मिल रहा है, जिसके चलते लगभग पच्चीस हज़ार से अधिक लोगों को अपना घर छोड़कर दूसरी जगह पर बसना पड़ रहा है। तो ध्यान रखिएगा, माउंट उलावुन किस देश में स्थित है? पापुआ न्यूगिनी में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए 10 दिसंबर से लेकर 16 दिसंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कंप्लीट होते हैं। आई होप आपने वीडियो को ध्यान से देखा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में। Till then bye bye.